सृष्टि का हर पहलू, हर सृष्टि जो भी परमेश्वर ने बनाया, हर एक चीज़ का एक मतलब है। पेड़ों का मतलब है, आसमान का मतलब है, सूरज का मतलब है, चाँद का मतलब है, सितारों का मतलब है, पानी का मतलब है। मतलब हर चीज़ जो परमेश्वर ने बनाया उसका कहीं ना कहीं बाइबल से या आत्मिकता से बहुत संबंध है। और विशेष करके जब हम मनुष्य की सृष्टि के बारे में सोचते हैं तो मनुष्य का एक एक अंग बहुत इम्पोर्टेंट है, बहुत महत्वपूर्ण है। अब देखिए ना, अगर आप अपने अंगों को गिनें और उसके जो फंक्शन है, उसकी जो कार्य क्षमता है, यदि आप उसके बारे में देखें तो हम हैरान हो जाएँगे, असमस, असमंजस से पड़ जाएँगे कि कितना ज़बरदस्त परमेश्वर की सृष्टि है। हृदय बहुत ज़रूरी है हमारे लिए, और किडनी हमारे लिए बहुत ज़रूरी, दिमाग हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, आँख हमारे लिए बहुत ज़रूरी। मतलब कहने का मतलब शरीर का एक एक खून का कतरा भी बहुत बहुत इम्पोर्टेंट है और खून का भी बहुत महत्व होता है। तो आज मैं आपके सामने विशेष करके तीन अंगों के बारे में बताऊँगा परमेश्वर के वचन के आधार पर कि उसका क्या मतलब है, क्यों परमेश्वर ने ये बातें कही। हालाँकि और भी इसके अलग-अलग इंटरप्रिटेशन हो सकते हैं, लेकिन ये जो इंटरप्रिटेशन है जहाँ तक वचन के आधार पर है, हम उसको देखेंगे। और जैसे कि आप इस टाइटल में देख रहे हैं, जो आज मैंने शीर्षक दिया है वो है कान, अंगूठा और पैर का अंगूठा। कान, अंगूठा, हाथ का अंगूठा और पैर का अंगूठा। और वैसे ही आप इस चित्र में भी देख रहे हैं, डायग्राम में भी देख रहे हैं कि कान का चित्र बना हुआ है, अंगूठे का चित्र बना हुआ है और पैर का अंगूठा वहाँ पर हम देखते हैं। अब इसका क्या मतलब है, ये बहुत इम्पोर्टेंट है, बहुत महत्वपूर्ण है कि हम इसकी जो महत्वता है वो बहुत ज़रूरी है। और आपने ज़रूर ध्यान दिया होगा, यदि अंगूठे में कुछ परेशानी आ जाती है, हाथ के अंगूठे में, तो साहब चीज़ों को करना, पकड़ना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि अंगूठा हालाँकि मोटा सा होता है और छोटा भी है, लेकिन बहुत महत्वपूर्ण है। पुराने ज़माने में और पुराने नियम में हम देखते हैं कि जब याजक या महायाजक को अभिषेक किया जाता था तो उनके पर्टिकुलर शरीर के अंगों को, विशेष अंगों को अभिषिक्त किया जाता था। और यही एक परंपरा जो पुराने नियम में हम देखते हैं। लेकिन उसका मतलब भी है कि क्यों ये अभिषिक्त किया गया। विशेष करके प्रभु परमेश्वर ने बात कही कि भाई उनके कान, उनके हाथ के अंगूठे और उनका पैर का अंगूठा जो है अभिषिक्त किया जाए। तो इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, जरा वचन पढ़ लेते हैं, है कि नहीं? क्योंकि हमारा हर बात वचन से ही शुरू होता है। तो आइए हम उन वचनों को देखेंगे। मैं पढ़ूँगा आपके लिए लेव्य व्यवस्था पुराने नियम में और उसका आठवां अध्याय। लेव्य व्यवस्था उसका आठवां अध्याय और उसका तेईस और चौबीस पद। सुनिए। तब वह बलि किया गया और मूसा ने उसके लहू में से कुछ लेकर हारून के दाहिने कान के सिरे पर और उसके दाहिने हाथ और दाहिने पांव के अंगूठों पर लगाया। और वह हारून के पुत्रों को समीप ले गया और लहू में से कुछ एक एक के दाहिने कान के सिरे पर, दाहिने हाथ और दाहिने पांव के अंगूठों पर लगाया और मूसा ने लहू को वेदी पर चारों ओर छिड़का। तो ये जो लहू है, ये मेड़ से या जो हम देखते हैं भेड़ों के जो बच्चों से जो होता है, जो बलिदान किया जाता है, उस लहू से आ, इनके कान और इनके अंगूठे और इनके पैर के अंगूठों को अभिषिक्त किया लहू के द्वारा। इसी से संबंधित और हम देखते हैं चौदह अध्याय और चौदह पद, लय व्यवस्था उसका चौदह अध्याय और चौदह पद, वहाँ पर भी कुछ इसी प्रकार से लिखा हुआ है, लेकिन मैं आपके लिए पढ़ देता हूँ। यहाँ पर लिखा हुआ है आ, कि तब याजक एक भेड़ के बच्चे को उसी स्थान में जहाँ वह पाप बलि और होम बलि पशुओं का बलिदान किया करेगा, अर्थात पवित्र स्थान में बलिदान करे, क्योंकि जैसा पाप बलि याजक का निज भाग होगा, वैसा ही दोष बलि भी उसका निज भाग ठहरेगा, वह परम परम पवित्र है। तब याजक दोष बलि के लहू में से कुछ लेकर शुद्ध ठहरने वाले के दाहिने कान के सिरे पर और उसके दाहिने हाथ और दाहिने पांव के अंगूठों पर लगाए। तो हम देखते हैं कि एक प्रकार का शुद्धिकरण, एक प्रकार का अभिषिक्त की जो संस्कार यहाँ पर दी गई है, वो यहाँ पर लिखी गई है कि आ, उसको लहू में जो है वो आ, कान का जो सबसे नीचे का जो सिरा है और दाहिने हाथ का अंगूठा और दाहिने पाँव का अंगूठा। अब ये सब चीज़ें क्या करने की ज़रूरत है? क्यों ऐसा आ, किया गया? इसका कोई मतलब है। बिना मतलब के तो बाइबल में कोई भी चीज़ नहीं लिखी रहती, उसका कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं उसका कनेक्शन मिल जाता है। तो चलिए हम आते हैं और देखते हैं। पहला कान, कान का शुद्ध होना, कान का अभिषिक्त होना। अब कान हमारे शरीर में बहुत महत्वपूर्ण अंग है। अब उदाहरण के रूप में आप कान ही के द्वारा ये मैसेज सुन रहे हैं कि नहीं? अगर कान नहीं होता तो भाई सुनना कहाँ से होता? सही बात है कि नहीं? तो परमेश्वर ने कान हमें इसलिए दिए कि हम इनसे चीज़ों को सुने, बातों को सुने, परमेश्वर का वचन सुने, अच्छी बातें सुने, सो ऑन। अच्छा, इसमें दो चीज़ें हैं। एक तो नकारात्मक चीज़ें जो हमें अवॉइड करना है और जो कि हमें उसको आने नहीं देना है, और दूसरा सकारात्मक, एक नकारात्मक चीज़ जो हमको बिल्कुल नहीं करना है और सकारात्मक चीज़ है जो हमें करना चाहिए। तो पहले देखते हैं नकारात्मक चीज़ कान के द्वारा हम लोग क्या करते हैं? गॉसिप सुनते हैं, काना फूसी करते हैं और उन बातों को, गलत बातों को सुनते हैं, झूठी बातों को सुनते हैं, झूठी शिक्षाओं को सुनते हैं। तो यदि हमारा कान शुद्ध है, यदि परमेश्वर ने हमको बुलाया है, यदि परमेश्वर ने अपने लहू से हमें शुद्ध किया है, प्रभु यीशु मसीह के लहू से, तो हम अपने कान को परमेश्वर के लिए अलग ठहराएं, अपने कान को परमेश्वर के लिए बलिदान ठहराएं, अपने कान को परमेश्वर की महिमा के लिए अभिषिक्त करें। हाँ, जो दाहिना जो शब्द आता है वो बहुत इम्पोर्टेंट है। बाएं के बजाय दाहिना जो शब्द है वो इम्पोर्टेंस है, उसमें महत्वता है, इसीलिए दाहिने कान को यहाँ पर बताया गया। तो पहली बात, हमें जो गॉसिप है या जिसको हम कानाफूसी करते हैं उसको हम दूसरों के साथ शेयर ना करें कि वो अपने कान को नकारात्मक दृष्टि से इस्तेमाल करें। नहीं, हमें नहीं सुनना है। कोई भी अगर गॉसिप करता है किसी के प्रति, कानाफूसी, गलत बातें हमें बताने की कोशिश करता है, मुझसे बोले भाई साहब, बहन जी प्लीज़ इसके बारे में मुझसे बात मत करें, बल्कि आपको इस प्रकार की चीज़ें किसी से भी नहीं बोलना चाहिए। फिर हम देखते हैं याकूब की पत्री उसका पहला अध्याय और 19 पद। याकूब की पत्री उसका पहला अध्याय और 19 पद, जरा देख लेते हैं यहाँ पर क्या लिखा हुआ है परमेश्वर के वचन में। याकूब पहला अध्याय 19 पद, यहाँ पर इस प्रकार से लिखा हुआ है, हे प्रियो, हे मेरे प्रिय भाई बहनों, यह बात तुम जान लो कि हर मनुष्य सुनने के लिए तैयार, तत्पर और बोलने में धीमा और क्रोध में धीमा हो। सुनिए, परमेश्वर का वचन क्या कहता है फिर से कान के बारे में, कि हर एक मनुष्य सुनने के लिए तैयार। कहने का मतलब हम अच्छी बातों को, परमेश्वर के वचन को सुनने के लिए हम क्या कह रहे, तैयार रहें और बोलने में धीमा रहें। अच्छा देखिए, बोलने के लिए क्या हम इस्तेमाल करते हैं? जीभ इस्तेमाल करते हैं। जीभ कितनी है साहब? एक ही जीभ है। लेकिन सुनने के लिए कितने कान हैं? दो कान हैं। इसका मतलब हमें सुनना ज्यादा है, बोलना कम है। उल्टा हो जाता है कभी-कभी हमारे मसीह जीवन में, हम लोग बोलते ज्यादा है, सुनते कम है। आइए हम अपने कानों को परमेश्वर के लिए वो शुद्ध करें, प्रभु यीशु मसीह के लहू में अपने कानों को साफ करें, शुद्ध करें, अभिषिक्त करें। जैसे पुराने नियम में होता था लहू के द्वारा, हम प्रभु यीशु मसीह के लहू में इस कान को शुद्ध करें, अभिषिक्त करें। इसलिए कैसे करेंगे? हम परमेश्वर के वचन को सुनेंगे, सही बातों को सुनेंगे, अच्छी बातों को सुनेंगे, गलत बातों को नहीं सुनेंगे, जैसे कानाफूसी वगैरह, है ना। एक और पद मैं सुनने के विषय में आपके सामने रखना माँगता हूँ, पाया जाता है रोमियो उसका दसवां अध्याय और सत्रहवां पद। रोमियो उसका दसवां, दसवां अध्याय और सत्रहवां पद, वहां पर इस प्रकार से लिखा हुआ है कि विश्वास सुनने से और सुनना मसीह के वचन से होता है। इसका मतलब ये है कि हम अपने कानों को परमेश्वर के वचन के सुने जाने के लिए तैयार रखें। जब हम परमेश्वर के वचन को सुनेंगे तो वो हमारे दिल, दिमाग, व्यक्तित्व, विवेक में, मस्तिष्क में जाता है और हमें और पवित्र करता है, क्योंकि परमेश्वर का वचन अनंत पवित्र सत्य वचन है। और इसलिए हमें इस कान को अभिषिक्त करना है, इस कान को हमें शुद्ध करना है, पवित्र करना है, ताकि इसमें से जो हम सुनते हैं वो परमेश्वर की महिमा के लिए। तो इसको हम मसीह के लहू में धोएँ। और मसीह में लहू धोने का मतलब है आपने प्रभु को ग्रहण किया, आप प्रभु के मंदिर हैं, आपका आपका शरीर प्रभु परमेश्वर का मंदिर है। तो हर एक चीज जो हम इस अंग से करते हैं वो परमेश्वर की महिमा के लिए हो। आइए दूसरा अंग जिसके बारे में हम पढ़ते हैं, लय व्यवस्था उसका आठ और तेईस में कान हो गया पहला, ठीक है। दूसरा है हाथ का, दाहिने हाथ का अंगूठा।
अब अंगूठा का मतलब है कार्य करना। अंगूठा बहुत बिज़ी रहता है, आपको पता भी नहीं पड़ता, लेकिन अंगूठा बहुत बिज़ी रहता है। कहने का मतलब एक मसीही होने के नाते, एक विश्वासी होने के नाते हमें सही काम करना है और तत्पर करना है। जो भी काम करें हम अपने हाथों से परमेश्वर की महिमा के लिए करें और अच्छी तरह से करें। जरा हम पढ़ लेते हैं कुछ पदों को, है कि नहीं? आ, पढ़ते हैं याकूब की पत्री और उसका चार अध्याय आठ पद। याकूब की पत्री उसका चार अध्याय और आठ पद। क्या लिखा हुआ है? परमेश्वर के निकट आओ तो वह भी तुम्हारे निकट आएगा। हे पापियों, अपने हाथ शुद्ध करो और हे दुचित्ती लोगों, अपने हृदय को पवित्र करो। अपने हाथ को क्या करना है? पवित्र करना, अपने दिल को पवित्र करना है, शुद्ध करें। और कैसे शुद्ध करेंगे? मेरी आशा है कि आपने प्रभु यीशु मसीह को अपने जीवन में ग्रहण किया है, यदि नहीं किया तो आज ही मौका है। एक तो वो है, दूसरा ये है कि आप प्रार्थना करें, प्रभु मेरे हाथों को पवित्र कर, मेरे हाथों को शुद्ध कर, छू कि इसमें से पवित्र कार्य हो, और तेरी महिमा के लिए हो, हर बात तेरी महिमा के लिए हो, अच्छे कार्य हो, है ना। पहला तिमोथी दो आठ में क्या लिखा हुआ है? पहला तिमोथी उसका दूसरा अध्याय और आठ पद, वहाँ पर इस प्रकार से लिखा हुआ है, सुनिए हाथों के बारे में। इसलिए मैं चाहता हूँ कि हर जगह पुरुष बिना क्रोध और विवाद के पवित्र हाथों को उठा करके प्रार्थना किया करें। क्या लिखा हुआ है? बिना क्रोध, बिना विवाद के पवित्र हाथों को उठा करके। ये हाथ, ये हमारे हाथ कैसे हैं? होना चाहिए पवित्र। और इसको दोनों को उठा करके हम परमेश्वर का धन्यवाद करें, परमेश्वर की स्तुति करें, परमेश्वर की महिमा करें। और यही बात, ये हाथ, अंगूठा मतलब हमारा अंगूठा मतलब हमारे हाथ पवित्र हों, ठीक है। परमे-, परमेश्वर की दृष्टि में ये शुद्ध किए जाएँ। उल्टे सीधे खराब कामों के लिए हमारे हाथ इस्तेमाल ना हो। सभोपदेशक उसका लिखा हुआ आठ और नौ पद में कि जो भी काम हमें मिलता है बड़े विश्वास योग्यता के साथ, पूरी सामर्थ्य के साथ, पूरे मन के साथ हम वो काम अपने हाथों से करें, ठीक है ना। अब इसके बाद हम देखते हैं, पहला हमने देखा कान हमारा अभिषिक्त होना चाहिए, शुद्ध होना चाहिए। दूसरी बात हम देखते हैं कि हमारे हाथ पवित्र और शुद्ध हों और इन हाथों से हम आराधना, महिमा और स्तुति करें और अच्छे काम करें प्रभु की महिमा के लिए। तीसरी बात हम देखेंगे, दाहिने पाँव का अंगूठा, ठीक है, जैसे आप इस डायग्राम में भी देख रहे हैं, दाएँ पाँव का अंगूठा। और कहने का मतलब हमारे पैर, देखिए चलना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। हाथ से हम काम करते हैं, कान से हम सुनते हैं, और पैरों से हम क्या करते हैं, चलते हैं, एक जगह से दूसरी जगह हम जाते हैं। कितना धन्यवाद हो कि भाई अगर पैर नहीं होते तो हम कैसे घूमते, हाँ, कैसे हम इधर उधर जाते, जरा सोचिए। पैर हमारे शुद्ध किए जाएं, पैर हमारे पवित्र किए जाएं, ये बहुत इम्पोर्टेंट है, महत्वपूर्ण है। आ, भजन संहिता और उसका पहला अध्याय और उसका पहला पद में क्या लिखा हुआ है, बहुत इंटरेस्टिंग बात लिखी हुई है। क्या ही धन्य है वह पुरुष जो दुष्टों की युक्ति पर नहीं चलता, पैरों से, है ना, दुष्टों की जगह पर नहीं जाता, उनकी संगति नहीं करता, और ना पापियों के मार्ग में खड़ा होता है। हम्म, ना तो वो पापियों के मार्ग में खड़ा होता है, ना वो दुष्टों के मार्ग में चलता है। हमारे पांव पवित्र होने चाहिए, शुद्ध होने चाहिए। ऐसी जगह जाए जहां पर परमेश्वर की महिमा हो, आ, अच्छी जगहों पर जाए, अच्छे काम करें उन पैरों के द्वारा। और जो मैं अभी आपके सामने रखूंगा कौन सा वो अच्छे काम हैं। इफिसियों और उसका छह अध्याय और पंद्रहवां पद, इफिसियों छह अध्याय और उसका पंद्रहवां पद। यहाँ पर यदि आप संदर्भ में देखें तो संदर्भ में ये है कि भाई आत्मिक हथियार पहनना है ना, उद्धार का टोप, आत्मा की तलवार, और जो बेल्ट है वो सत्य का बेल्ट, धार्मिकता की झिलम। और पंद्रहवें पद में क्या लिखा है? और पाँवों में, पैर में, पाँवों में मेल के सुसमाचार की तैयारी के जूते पहनकर। आमेन, है ना। हम और आप जाएं, ऐसी जगह जाएं जहां मेल हो, मेल करवाएं। अगर किसी के बीच झगड़ा चलता है तो हम और आप मेल करवाएं सुसमाचार के साथ, तैयारी के जूते पहनकर। ये मतलब एक प्रकार की उपमा दी गई है यहाँ पर, है ना, कि हमारे पांव किस प्रकार के हो, मेल करवाने वाले हो, सुसमाचार की बातें बताने वाले हो, परमेश्वर का वचन नॉन क्रिश्चियन अन्य जातियों के बीच में सुनाए ताकि वो मेल करवाएं परमेश्वर के साथ और मनुष्य के साथ। और इसीलिए उस पांव में मेल के जूते की तैयारी करना हमें पहनना है, ठीक है। एक और पद मैं आपके सामने इसी से संबंधित पढ़ना मांगता हूं, रोमियो उसका दस अध्याय और पंद्रहवां पद। रोमियो उसका दस अध्याय और पंद्रहवां पद क्या लिखा हुआ है?
यदि भेजे ना जाएँ तो क्यों प्रचार करें? जैसा लिखा है, उनके पांव, उनके पांव, उनके पैर क्या ही सुहावने हैं जो अच्छी बातों का सुसमाचार सुनाते हैं। मुझे एक दस साल की लड़की ने मालूम क्या कहा कि आपके पांव बहुत सुंदर हैं, आपके पांव बहुत सुंदर है। तो मैंने सोचा यार मेरे ऐसे कौन से बड़े पांव सुंदर हैं, ऐसे तो कोई खास नहीं है, जैसे ऑर्डिनरी पांव सबके होते हैं वैसी है। नहीं, तब उसने कहा नहीं नहीं, सुंदर उन बातों में नहीं जितना कि आप दूसरों को सुसमाचार सुनाने के लिए इधर उधर जाते हैं। अरे मैंने बोला ये तो बहुत ही अच्छी बात बोली है, है ना, कि मैं सुसमाचार सुनाने के लिए इधर उधर जाता हूं, तो वो पांव क्या ही सुहावने हैं, क्या ही सुंदर हैं जो सुसमाचार दूसरों को सुनाते हैं। ये पांव पवित्र पांव है, ये पांव शुद्ध पांव होना चाहिए, ये पांव परमेश्वर के लिए अभिषिक्त होना चाहिए, चुना हुआ, ताकि मेरा पांव आ, अच्छे कामों में, सुसमाचार सुनाने में आ, हमेशा संलग्न रहे जब भी मौका मिलता है, है कि नहीं? तो पांव हमारा अभिषिक्त होना। तो, तो हमने देखा अभी आज कि किस प्रकार से जो महायाजक होता था और याजक जो होते थे उनके कान और हाँ, कान का जो लो नीचे का जो भाग है, उसके बाद हाथ का, दाहिने हाथ का अंगूठा, दाहिने पैर का अंगूठा, ये तीनों लहू के द्वारा शुद्ध किए जाते थे, अभिषिक्त किए जाते थे विशेष कार्य के लिए, है ना। आप और मैं परमेश्वर के ये याजक हैं, सो आइए हम इन कानों को अच्छी कामों के लिए लगाएं, परमेश्वर का वचन सुनने के लिए लगाएं, कानाफूसी के लिए तो बिल्कुल भी नहीं, गलत काम के लिए अपने हाथों को इस्तेमाल ना करें, लेकिन इन हाथों से हम अच्छे काम करें, परमेश्वर की महिमा लाएं और परमेश्वर का धन्यवाद करें इन हाथों को उठा करके। और तीसरी बात हमने देखा, हमारे पांव पवित्र हों, शुद्ध हों, परमेश्वर के वचन फैलाने में इधर उधर जाएं, जैसे भी जाएं, वो क्या ही सुहावने पांव हैं, पैर है जो वचन सुनाते हैं, है कि नहीं, मेल की बातें बताते हैं। तो आशा है आप इन बातों से आशीषित हुए होंगे। कान, दाहिने हाथ का अंगूठा और दाहिने पांव का अंगूठा। परमेश्वर इन बातों पर हमें आशीष दे।